नमस्कार, BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। गढ़पुरा थाना क्षेत्र के कुम्हारसों गांव में रविवार की देर रात पूर्व विधायक एवं स्थानीय सरपंच के ऊपर जानलेवा हमला करने का मामला प्रकाश में आया है। जानकारी के अनुसार रविवार की रात राजद के पूर्व विधायक उपेंद्र पासवान अपने पुत्र युवराज धीरज, स्थानीय कुम्हारसों सरपंच वीरेंद्र झा व अन्य लोगों के साथ एक पूजा कार्यक्रम में बखरी जा रहे थे, जिस दौरान कुम्हारसों गांव स्थित डीहवारा बाबा स्थान के समीप 30 से 40 की संख्या में लोग इकट्ठा था। भीड़ को देखते हुए विधायक ने अपनी गाड़ी को रुकवाकर लोगों से जानकारियां प्राप्त करने को ले ज्योति गेट के खोला, जिस जो दौरान स्थानीय लोगों ने गाड़ी में बैठे सरपंच के ऊपर थप्पड़ मुक्का में से हमला कर दिया। वहीं विधायक पुत्र युवराज धीरज समेत गार्ड के साथ ही धक्का मुक्की की गई। जब तक विधायक कुछ समझ पाते तब तक उग्र भीड़ गाड़ी को भी तोड़फोड़ करना शुरू कर दिया, लेकिन सुरक्षा गार्ड के सूझबूझ व आसपास के लोगों के इकट्ठा होने के बाद मामला को बीच बचाव कर शांत कराया गया। घटना की सूचना थाना पुलिस को दी गई, जहां घटना की सूचना पर गढ़पुरा थाना पुलिस मौके पर पहुंची मामले की छानबीन में जुट गई है। इस संबंध में विधायक पुत्र के द्वारा गढ़पुरा थाना में एक लिखित आवेदन देकर गांव के ही आधा दर्जन नामजद लोग एवं 25 से 30 अज्ञात लोगों के ऊपर मामला दर्ज करवाया है। इसमें जाति सूचक गाली देने व जानलेवा हमले का मामला दर्ज करवाया गया है। इस संबंध में थाना अध्यक्ष मनीष कुमार आनंद ने बताया कि प्राप्त आवेदन से आलोक में मामले की छानबीन कर प्राथमिकी दर्ज करते हुए दोषियों की खोजबीन प्रारंभ कर दी गई है। गढ़पुरा से प्रदीप झा की रिपोर्ट।